दोस्तों, इस सीरीज में हम चर्चा कर रहे हैं योग के बारे में, जिसमें अब तक हमने योग के अलग-अलग प्रकारों के बारे में जाना, ज्ञान योग के बारे में विस्तार से चर्चा की, अष्टांग योग के बारे में विस्तार से चर्चा की। आज हम चर्चा करने वाले हैं भक्ति योग के बारे में, एक शानदार मार्ग भगवान से यानी परमात्मा से मिलाने वाला। दोस्तों, ये प्रेम का मार्ग है। ये मार्ग जितना सहज है उतना ही कठिन भी है। सहज इसलिए है कि इसमें किसी ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती। सहज इसलिए है इसमें किसी कर्म की आवश्यकता नहीं होती। सहज इसलिए भी है कि इसे हर कोई कर सकता है, बच्चा, बूढ़ा, स्त्री, पुरुष, कोई भी। बस उसके अंदर एक भाव होना चाहिए, जिज्ञासा होनी चाहिए, पूर्ण रूप से शरणागति का भाव होना चाहिए, अपने इष्ट के प्रति समर्पण होना चाहिए। कोई भी व्यक्ति जब अपने इष्ट को बाहर देखता है, साकार रूप में देखता है और उस मूर्ति के अंदर ईश्वर को पाने का प्रयत्न करता है, तो इसे भक्ति कहा जाता है। दोस्तों, भक्ति शब्द भज सेवा याम धातु में किम प्रत्यय लगाने से बनता है, जिसका अर्थ होता है अपने इष्ट के अंदर ही भगवान को देखना, उसको भजना, उसकी सेवा करना, उसको पूर्ण रूप से समर्पण कर देना। दोस्तों, भक्ति का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है नारद भक्ति सूत्र। इसके अलावा शांडिल्य भक्ति सूत्र और प्रहलाद भक्ति सूत्र भी हैं। भगत प्रहलाद ने नवधा भक्ति में नौ प्रकार की भक्ति के अंग बताए हैं, जिसके अंदर श्रवण, कीर्तन, स्मरण, पाद सेवन, अर्चना, वंदन, दास्य भाव, सख्य भाव और आत्मनिवेदन है। दोस्तों, इस तरीके से हम भगवान के नज़दीक पहुंच जाते हैं, उसके प्रति समर्पण भाव से काम करते हैं। हनुमान दास्य भाव के सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हैं। अर्जुन और सुदामा सख्य भाव के सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हैं। तो दोस्तों, इन सब नौ तरीके से हम भक्ति के अंदर परिणत होते हैं और जैसे जैसे भक्ति बढ़ती जाती है, जैसे जैसे शरणागति बढ़ती जाती है, सबसे पहले हमारा अहंकार कम होता है, क्योंकि हम अपने आप को समर्पित कर देते हैं उस ईश्वर के आगे, उस परमात्मा के आगे, जिससे हम बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। हमारे अंदर दया, करुणा, प्रेम का स्फुरण हो जाता है और भक्ति की चरम सीमा में हम हर व्यक्ति के अंदर उस भगवान का दर्शन करने लग जाते हैं। ये कुछ कुछ वैसा ही है जैसे ज्ञान योग में सिद्ध हो जाने के बाद अहम ब्रह्मस्मि या तत्वमसि के समान ही हर व्यक्ति के अंदर उस ईश्वर का वास देखते हैं। दोस्तों, भक्ति के भी प्रकार होते हैं, इसे कई तरीकों से जाना जा सकता है। भक्ति का एक प्रकार है पराभक्ति और उसी में दूसरा है अपराभक्ति, जिसे गौणी भक्ति भी कहा जाता है। गौणी भक्ति में अपने ईश्वर से, अपने इष्ट से, अपने परमात्मा से कुछ मांग होती है, किसी वस्तु की मांग होती है, किसी पद की मांग होती है, प्रतिष्ठा की मांग होती है, किसी ऐश्वर्य की मांग होती है। और पराभक्ति के अंदर जब किसी तरह की मांग नहीं रहती, बिना किसी मांग के भक्त पूर्ण रूप से अपने आराध्य में समर्पित हो जाता है, अपने आप को शरणागत कर देता है, तो उसे पराभक्ति कहा जाता है। और यही भक्ति की सबसे उच्च अवस्था मानी जाती है। दोस्तों, दूसरी किस्म की भक्ति में सगुण और निर्गुण भक्ति होती है। सगुण भक्ति के अंदर हम एक ईश्वर का आकार बना देते हैं और उसे गुणों के साथ देखते हैं, जैसे राम की भक्ति, कृष्ण की भक्ति या हनुमान की भक्ति या किसी देवी की, शंकर की, गणेश की, सूर्य की भक्ति। जब हम अपने इष्ट के अंदर गुणाधान कर देते हैं, उसके अंदर गुणों का आरोपण कर देते हैं, तो इसे सगुण भक्ति कहा जाता है। और दूसरी होती है निर्गुण भक्ति। जब हम अपने इष्ट को, भगवान को निर्गुण रूप में पूजते हैं, निराकार रूप में पूजते हैं, उसकी पूजा करते हैं। दोस्तों, ऐसी भक्ति के अंदर कबीर, नानक और रैदास का नाम आता है। दोस्तों, ये भक्ति उस तरह की भक्ति है जिसके अंदर अपने इष्ट को निराकार रूप में सर्वज्ञ और सर्वशक्तिमान माना जाता है। इसे निर्गुण भक्ति कहते हैं। दोस्तों, जिस तरह से भक्ति के प्रकार होते हैं, भक्ति की एक विधि होती है, उसी तरह से भगत के भी प्रकार होते हैं। भगत को चार अलग-अलग प्रकारों में बांटा जा सकता है। पहले प्रकार के भक्त होते हैं आर्त। आर्त का अर्थ होता है दुख। जब किसी दुख आने पर कोई व्यक्ति भक्ति के अंदर उतरता है, अपने इष्ट के प्रति, अपने इष्ट को प्रेम करना शुरू करता है, उससे कुछ मांग करता है, तो उसे आर्त भक्त कहते हैं। दूसरे तरह के भक्त होते हैं अर्थार्थी, यानी जब वो किसी चीज को पाने की इच्छा से भक्ति के अंदर संलग्न होते हैं, यानी वो कोई पैसा, कोई द्रव्य, कोई वस्तु की डिमांड करते हैं अपने इष्ट से, भगवान से, तो वो अर्थार्थी भक्त कहलाते हैं। तीसरे किस्म के भक्त होते हैं जिज्ञासु। जब भक्त जिज्ञासा के प्रति कि भगवान हैं या नहीं है, हैं तो कैसे हैं, कैसे दिखते हैं, उसका स्वरूप क्या है, जब भक्त इस भाव में आता है, जिज्ञासा के भाव में आता है, मुमुक्षा के भाव में आता है, तब उस भक्त को जिज्ञासु भक्त कहते हैं। और चौथे किस्म के भक्त होते हैं ज्ञानी भक्त। जब भक्त के अंदर तितिक्षा आ जाती है, तप आ जाता है, यम नियम को वो सिद्ध कर लेता है, अष्टांग योग ज्ञान योग के जरिए ज्ञान को प्राप्त कर लेता है, नित्य अनित्य वस्तु विवेक के जरिए उसे संसार की नश्वरता का पता लग जाता है और अपने आप को वो वैराग्य के पथ पर ले आता है, तब भक्त ज्ञानी भक्त होता है। ऐसा भक्त ज्ञान योग के अतरंग साधनों की तरफ अग्रसर होता है। वो मुमुक्षु भाव से बढ़ता है श्रवण की ओर, फिर मनन और निधिध्यासन से आत्म साक्षात्कार करता है पूर्ण शरणागति में आ जाता है, भगवान को अपना सर्वस्व समर्पण कर देता है। दोस्तों, जब निष्काम कर्म की चरम सीमा होती है, जब ज्ञान योग की चरम सीमा होती है, जब अष्टांग योग की चरम सीमा होती है, यानी व्यक्ति समाधि में होता है, और जब भक्ति पराभक्ति में आ जाती है, यानी ज्ञानी भक्त पराभक्ति के ज़रिए अपने इष्ट में पूर्ण समर्पण कर देता है तो इन सारे योगों का जो उत्कर्ष होता है, इन सारे योगों का जो मिलन होता है, वो उस परम ब्रह्म को देखने में होता है। ऐसा भक्त, ऐसा योगी, ऐसा ज्ञान योगी, ऐसा राजयोगी, ऐसा कर्म योगी एक ही होता है और वो सब योग को आत्मसात करके आत्म साक्षात्कार तक पहुँच जाता है, वो मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है, निर्वाण की प्राप्ति कर लेता है, उसे ही देहमुक्त कहा जाता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। हमने आज समझा कि भक्ति योग क्या है, उसके ज़रिए कैसे परमात्मा को पाया जा सकता है, कितने प्रकार की भक्ति होती है, उसकी विधि क्या होती है, भक्त के कौन-कौन से प्रकार होते हैं और भक्ति योग का वर्णन जिन ग्रंथों में है वो कौन से हैं।